हेलो, देखिए आज अपन ये क्वेश्चन देखेंगे। जो रोटर लगी होती है, ठीक है, हाई स्पीड अल्टरनेटर में, वो केस कैसी होती है, सेलिएंट पोल होती है या नॉन सेलिएंट पोल होती है। S S C J E 2008 में आया हुआ और काफ़ी बार दूसरे एग्जामों में भी पूछा गया है, ठीक है। क्वेश्चन बोल रहा है कि high speed alternator usually have, high speed alternator salient pole होते हैं या सिलेंड्रिकल रोटर टाइप जो रोटर होती है उसको काम में लेते हैं, ठीक है। तो देखो मैं आपको बता दूं, जब अपन को हाई स्पीड अल्टरनेटर लेना है, ठीक है, मतलब कि स्पीड हाई होगी, ठीक है, तो स्पीड हाई होगी तो रोटर तभी हाई स्पीड पे रोटेट कर सकती है जब उसमें बैलेंस हो, ठीक है, क्योंकि जब रोटर में बैलेंस होता है ना तब क्या होता है कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस क्या होती है, कम होती है, ठीक है। सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस कम होती है तो अपन क्या करते हैं, उसको हाई स्पीड पे काम में ले सकते हैं क्योंकि बैलेंसिंग होती है। तो हाई स्पीड के लिए अपन वो वाली रोटर काम में ले सकते हैं जिसमें सेले सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम हो, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स उन रोटरों में कम होती है जहाँ पे स्ट्रक्चर बैलेंस हो, जैसे कि राउंड रोटर। तो राउंड रोटर जो है वो अपन क्या लेते हैं, हाई स्पीड अल्टरनेटर में यूज़ लेते हैं क्योंकि उनकी वो बैलेंस स्ट्रक्चर होता है, देखो, ठीक है, बैलेंस स्ट्रक्चर होने के कारण क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम होती है और अपन उनको हाई स्पीड के लिए काम में ले सकते हैं। दूसरी ओर अगर नो सेलिएंट पोल टाइप होती तो देखो इसमें क्या होता है, बैलेंस स्ट्रक्चर नहीं होता। देखो यहाँ पे गैप आ गया, फिर ये दो प्रोजेक्शन निकले हुए, ये प्रोजेक्शन, फिर गैप, फिर प्रोजेक्शन, तो बैलेंस नहीं होता। बैलेंस, बैलेंसिंग ना होने के कारण सेंट्रीफ्यूगल फोर्स क्या होती है, बहुत ज़्यादा हाई होती है। अब सेंट्रीफ्यूगल फोर्सेस पहले ही बहुत ज़्यादा हाई हो जाती है तो अपन इनको हाई स्पीड के लिए काम में नहीं ले सकते, ठीक है, किनको, salient type, salient pole type rotor को। तो इसका आंसर अपना बन जाएगा high speed alternator usually have cylindrical rotor, क्योंकि इनकी में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कम होती है, ठीक है, बैलेंस स्ट्रक्चर होता है दोनों, इसलिए इसको सिलेंड्रिकल पोल रोटर को काम में लेते हैं किसमें, हाई स्पीड अल्टरनेटर में। Thank you.